हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो अभी जो हमारा edu teria के बुक से बिहार दरोगा के लिए Prectice set चल रहा था वॉल्यूम थ्री से, उसका आज हम Prectice set नंबर आठ करेंगे। उसका pdf हमने अभी अपलोड कर दिया अपने telegram चैनल पे और अभी हम आप इसका डिस्कशन कर देते हैं। इसके बाद आप लोग जाके इससे आंसर मिला लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है आपके सामने कि मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना। पहला क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना की शुरुआत किस राज्य द्वारा किया गया है? तो ये जो किया गया है उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा। और बच्चों में कुपोषण की समस्या से निपटने के लिए यह मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। अगला है कि 100 प्रतिशत ऑर्गेनिक घोषित कर 100 प्रतिशत ऑर्गेनिक घोषित होने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया? तो ये लक्षद्वीप बना है और यह जो है केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ 100 प्रतिशत जैविक खेती किया जा रहा है। इससे पूर्व 2016 में सिक्किम भारत का पहला जैविक राज्य घोषित हुआ था। कौन इससे पहले था? इससे पहले सिक्किम था। अब है कि विश्व धरोहर घोषित होने वाला भारत का उनचालीसवां स्थल कौन सा है? तो विश्व के धरोहर स्थल में जो रखा गया है उनचालीसवां स्थल वो है रामप्पा मंदिर। यह जो है तमिल तेलंगाना का है। कहाँ का है? रामप्पा मंदिर जो है तेलंगाना का है, जबकि चालीसवां स्थान कौन है? धौलावीरा। रामप्पा मंदिर उनचालीसवां है और धौला धौलावीरा जो है ये चालीसवां है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2021 से 22 में राष्ट्रीय शिक्षा मिशन हेतु कितनी राशि आवंटित की गई है? तो यह किया गया है चौंतीस हजार तीन सौ। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही आंसर। चौंतीस हजार तीन सौ करोड़ रुपया का शिक्षा मिशन हेतु राशि आवंटित किया गया है 2021 से 22 में। और मनरेगा के लिए कितना दिया गया है? मनरेगा के लिए दिया गया है, मनरेगा के लिए जो है वो तिहत्तर हजार करोड़ है। कितना? तिहत्तर हजार करोड़, ठीक है। उसके बाद है एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कजा क्लास बनी है। 2021 में एस्टोनिया की यह प्रधानमंत्री बनी है कजा क्लास। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने स्वेज नहर की समस्या से निपटने हेतु कितनी सूत्री योजना बनाई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चार सूत्री। यह जो है मार्च 2021 में स्वेज नहर की जाम की समस्याओं हेतु समाधान हेतु यह चार सूत्री योजना तैयार किया गया है। और यह चार, चार सूत्री जो है उसमें है कारगी की प्राथमिकता को तय करना, दूसरा है माल भाड़े की दर तय करना, तीसरा है बंदरगाहों से परामर्श करना और चौथा है मार्ग की रीरूटिंग संबंधित फैसला।
पांचवा है, सात नंबर क्वेश्चन है कि भारत की अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो यह लक्ष्य 2025 तक का रखा गया है। केंद्र सरकार ने 2025 तक भारत की अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य रखा है। अब है कि विश्व पृथ्वी दिवस 2021 का थीम क्या था? तो इसका सही आंसर है restore our earth, option B. यह पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है और इसका थीम था रीस्टोर आवर अर्थ। अगला क्वेश्चन देख, और प्लीज़ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आप लोग वीडियो को ना लाइक करते हैं ना चैनल सब्सक्राइब करते हैं, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और सब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर की चौदहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2021 का विजेता कौन बना? तो यह चेन्नई सुपर किंग बना है चौदहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2021 का विजेता, और इसने फाइनल में कोलकाता नाइट राइडर्स को हराया है। किसको? कोलकाता को। अब है वर्ष 2024 में 33वें ओलंपिक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो वर्ष 2024 में 33वें ओलंपिक का आयोजन जो किया जाएगा वो पेरिस में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिक ने हाल ही में पृथ्वी से बड़े एक सुपर अर्थ की खोज की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, न्यूजीलैंड ने। न्यूजीलैंड के वैज्ञानिक ने हाल ही में पृथ्वी से भी बड़े एक सुपर अर्थ की खोज की है और ये उम्मीद जताई जा रही है कि यहाँ पर जीवन भी जीवन भी संभव है। Steel authority of India SAIL यह जो है किस राज्य में गैस से इथेनॉल संयंत्र लगाने की घोषणा किया है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। सेल जो है महाराष्ट्र में भारत के पहले गैस से इथेनॉल संयंत्र लगाने की घोषणा किया है और सेल का स्थापना हुआ था 1975 में, इस भी, भी याद रखेंगे आप लोग। अब है कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा किस माह को पोषण माह बनाने का निर्णय लिया गया है? तो 1 से 7 सितंबर तक को पोषण माह, 1 से 7 सितंबर तक को पोषण माह के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल के दिनों में, हाल के दिनों में किस देश में मंकी बी वायरस का मामला सामने आया है? तो मंकी बी वायरस का सामना, मंकी बी वायरस जो आया है वो चीन से। कहाँ से? चीन से। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक इकोनॉमिस्ट गांधी के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर है जयतीर्थ राव, ऑप्शन सी। यह प्रकाशित पुस्तक इकोनॉमिस्ट गांधी जो है इसके लेखक हैं जयतीर्थ राव। किस राज्य सरकार द्वारा आकांक्षा पोर्टल शुरू किया गया है? तो आकांक्षा पोर्टल को शुरू किया गया है कर्नाटक के द्वारा। और सभी सीएसआर सभी, सभी सीएसआर गतिविधियों में पारदर्शिता लाने के लिए कर्नाटक सरकार द्वारा आकांक्षा पोर्टल को लॉन्च किया गया है।
स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो इंदौर जो है वो सबसे स्वच्छ शहर बना है। 2021 का जो रिपोर्ट जारी हुआ है केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा, उसमें प्रथम स्थान इंदौर को दिया गया है और इंदौर ने लगातार पांचवी बार शहर का सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है सबसे स्वच्छ शहर में। अगला क्वेश्चन है कि बिम्स्टेक सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता किस देश ने की? तो बिम्स्टेक सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता जो किया है वो श्रीलंका किया है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा और इसका आयोजन 2021 में अप्रैल में किया गया था। विश्व का पहला सिक्स जी उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किस देश द्वारा किया गया? तो यह जो किया गया है चीन के द्वारा। चीन द्वारा 2021 में विश्व का पहला सिक्स जी उपग्रह सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में प्रक्षेपण किया गया। वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल निम्न में से कौन बने हैं? तो ऑप्शन है आचार्य देवव्रत, कलराज मिश्रा, बंडारू दत्तात्रेय और बनमाली लाल पुरोहित। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी, कलराज मिश्रा। राजस्थान के राज्यपाल वर्तमान में कलराज मिश्र हैं, जबकि राज, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो सुभाष चंद्र बोस की जयंती पराक्रम दिवस के रूप में मनाने जाने की घोषणा किया गया है। यह तेईस जनवरी को मनाया जाएगा, तेईस जनवरी को। अगला क्वेश्चन है, एकल उद्योग वाले प्लास्टिक से मुक्त करने हेतु प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसमें है ही नहीं तो इंदौर हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। इंदौर जो है वो प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है और इसके तहत सबसे ज़्यादा प्लास्टिक एकत्र करने वाली टीम को पीपीएल अवार्ड दिया जाएगा। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। केटू शिखर पर चढ़ने वाले दुनिया के पहले युवा पर्वतारोही कौन बने? शहरोज काशिफ। शहरोज काशिफ जो हैं वो केटू शिखर पर चढ़ने वाले दुनिया के सबसे युवा पर्वतारोही बने हैं। मात्र 19 वर्ष के हैं ये, मात्र 19 वर्ष के। अगला क्वेश्चन है, और ये जो है पाकिस्तानी नागरिक है, क्या है ये? पाकिस्तान के हैं। नवेली थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो नवेली थर्मल पावर का जो उद्घाटन किया गया वो तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। और नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु राज्य में नवेली थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है, जिसका क्षमता एक हज़ार एम डब्ल्यू है, मेगावाट है। अब है हाल के दिनों में चर्चा में रहा अल अक्सा मस्जिद कहाँ स्थित है? तो अल अक्सा मस्जिद जो है यरूशलेम में है। हाल के दिनों में यह काफ़ी चर्चा में रहा है। यह जो है मक्का और मदीना के बाद तीसरा सबसे बड़ा पवित्र मस्जिद है।
अब है, यदि चीनी का मूल्य में 20 प्रतिशत वृद्धि होती है तो एक परिवार को चीनी पर आय अपना व्यय न बढ़ाने के लिए चीनी के उपयोग में कितनी प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बीस प्रतिशत। कितनी कमी करनी पड़ेगी? बीस प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और कल का जो फोर्टी एट नंबर में मैथ का क्वेश्चन था बारह सौ वाला, जिसका आंसर आप लोगों को दो सौ तीस, बारह सौ तीस के अप्रॉक्स, दो सौ तीस के अप्रॉक्स आ रहा था, उसका क्वेश्चन गलत था क्योंकि वहाँ पे बारह सौ की जगह पे बारह हज़ार होना चाहिए, तभी आपका एग्जैक्ट आंसर आएगा। तो आप लोग अगर कल का वीडियो देखे होंगे तो आप लोग वहाँ पे सही कर लीजिएगा। और जिन लोगों ने वो क्वेश्चन फोर्टी एट नंबर बनाया होगा, आंसर नहीं मिल रहा होगा, तो उनका आंसर अगर उतना आ रहा होगा तो सही है। अब है सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कि ऑप्शन डी हो जाएगा इसका आंसर एक सौ बीस बटा सात मिनट। अगला क्वेश्चन है कि एक वर्ग का विकीर्ण जो है वो चालीस सेंटीमीटर है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 800 सेंटीमीटर स्क्वायर। यदि तीन संख्याओं का चार, पाँच और छः रेशियो दिया है तो संख्याओं का योग 225 है, तो मध्य संख्या ज्ञात करिए। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पचहत्तर। तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका, तीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब इकतीस नंबर क्वेश्चन करते हैं। केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती है? तो नहीं लगती है तो सबसे पहले देखते हैं लगने वाला राज्य कौन कौन सा है। तो केंद्र पर केंद्र शासित प्रदेश जो पुडुचेरी है उसकी सीमा के, केवल केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश से लगती है, ना कि कर्नाटक से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इसमें पूछा जा रहा है नहीं लगता है तो कर्नाटक से नहीं लगता है। अब है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे चोट बड़ी चोटी अनाईमुड़ी है, जिसकी ऊंचाई जो है वो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। और यह प्रायद्वीप भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन है? डोडा बेटा। ये सेकेंड नंबर पे है प्रायद्वीप की, और इसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली केरल में है और यह जो है जैव विविधता के क्षेत्रों की बहुलता के कारण जानी जाती है और यह वैली केरल में स्थित है। साइलेंट वैली में कई प्रकार की दुर्लभ प्रजाति भी पाए जाते हैं। निम्न में से किस झील को रहस्यमयी झील के रूप में जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा रूपकुंड। रहस्यमयी झील रूपकुंड झील के लिए जाना जाता है। रूपकुंड झील का रहस्यमयी नाम ही है। ये झील कहाँ है? उत्तराखंड में है। यह जो है उत्तराखंड में है।
अगला है पैंतीस नंबर, दिए गए विकल्पों में से कौन गंगा नदी की सहायक नदी नहीं है, उत्तर से बहनी नहीं है। मतलब दिया है कि दिए गए विकल्प में गंगा की कौन सी सहायक नदी उत्तर वाहिनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सोन नदी जो है, सोन नदी का उद्गम जो है पहले अमरकंटक की पहाड़ी से होता है और यह नदी जो है उत्तर दिशा से प्रभावित होकर दानापुर के पास गंगा की सहायक नदी बनती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब है सूची एक को सूची दो से मिलान करना। तो सबसे पहले दूध उत्पादन श्वेत क्रांति से संबंधित है और खाद्य उत्पादन जो है ये हरित क्रांति से संबंधित है। मत्स्य पालन जो है ये नीली क्रांति से संबंधित है और उर्वरक जो है वो भूरी क्रांति से संबंधित है। तो ऑप्शन जो हो जाएगा इसका सही आंसर बी हो, ए हो जाएगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देते हैं कि करनाल सॉरी करनाल वट रोग संबंधित है तो गेहूं से। ऑप्शन इसका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। करनाल what रोग गेहूं से संबंधित है और यह बीमारी जो है कवक के माध्यम से होती है और पहली बार पहली बार इस रोग की पहचान 1931 में की गई थी। ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया में है और यह जो मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, जिसका विस्तार लगभग जो है वो चार लाख चौबीस हजार चार सौ वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, किस अफ्रीकी देश की सीमा भूमध्य सागर से नहीं लगती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Chad. Chad Morocco तथा ट्यूनेशिया की सीमा भूमध्य सागर से लगती है, जबकि चाड की सीमा भूमध्य सागर से नहीं लगती है। चाड एक स्थलरुद्ध देश है। अब है डेविस जल संधि किस सागर से संबंधित है? तो डेविस जल संधि जो है वो बेफिन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, मांग का नियम, मांग का नियम किस पर आधारित है? तो उपभोक्ता की प्राथमिकता पर आधारित है मांग का नियम। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय का आंकलन पहली बार किसने किया था? तो नौरोजी ने। ऑप्शन सही होगा दादा भाई नौरोजी ने, ए। भारत में राष्ट्रीय आय का आंकलन अठारह सौ अड़सठ में दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था और अठारह सौ बिरानवे में इसकी पुस्तक थी poverty and un British rule in India. प्रति व्यक्ति आय ये बीस रुपये बताए थे, बीस रुपये प्रति व्यक्ति आय बताए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रथम आर्थिक सुधार नीति कब प्रारंभ की गई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि उन्नीस में आर्थिक सुधार नीति प्रारंभ किया गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइन्टी वन में, और भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने की मदद की गई थी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। अगला है, भारतीय अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन किस क्षेत्र में योगदान के लिए नोबेल दिया गया था? अमर्त्य सेन को किस क्षेत्र में योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो कल्याण अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। यह जो थे एक अर्थशास्त्री थे और इनका अहम योगदान था कल्याण के क्षेत्र में। उन्नीस सौ अंठानवे में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। दिए गए विकल्प में से कौन विकल्प वैकल्पिक धन का उदाहरण है? तो चेक। वैकल्पिक धन जो हो से तात्पर्य होता है कि वैसा धन की मुद्रा को स्वीकारना जनता की इच्छा पर निर्भर करता हो। ऑप्शनल मनी इसी को बोलते हैं। वैकल्पिक मनी को ही ऑप्शनल मनी बोलते हैं। तो सही आंसर उसका चेक हो जाएगा। अब है बेनरगाटा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो बेनरगाटा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कर्नाटक में है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। और इसके अलावा कर्नाटक में और जो है उसका हम एक बार नाम बता देते हैं आपका, आप लोगों को। कर्नाटक का जो है वो है नागरहोल, भाद्रा, बांदीपुर और एक बेनारगाटा। ये चार जो राष्ट्रीय उद्यान है कर्नाटक का है। अब है निम्न में से कौन दुर्लभ जाति के उदाहरण है? तो दुर्लभ जाति के जो उदाहरण है वो हिमचीता और शुतुरमुर्ग, ये दोनों हैं। आंसर डी हो जाएगा। जबकि लंगूर जो है वो सुवेद जाति का उदाहरण है। विश्व वन्यजीव दिवस किस तिथि को प्रतिवर्ष मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक अक्टूबर को विश्व वन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और जबकि विश्व वानिकी दिवस पूछे तो 21 मार्च हो जाएगा। विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है और विश्व वन दिवस 1 अक्टूबर को। परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किया गया था। इसके प्रथम अध्यक्ष थे डॉक्टर भामा। वर्ष 1986 में रेडियोधर्मी प्रदूषण चेरनोबिल दुर्घटना किस देश में हुआ था? तो यह चेरनोबिल दुर्घटना जो हुआ था यूक्रेन में हुआ था 1986 में। कब? 1986 में। जबकि थ्री माइल रेडियोधर्मी प्रदूषण उन्नीस सौ नवासी में अमेरिका में हुआ था। थ्री माइल, और ये है रेडियोधर्मी प्रदूषण चेरनोबिल दुर्घटना। अगला है, जब किसी माध्यम में ताप बढ़ता है तो उसका माध्यम में प्रकाश के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वह अपरिवर्तित रहता है। ऑप्शन सी, जब किसी माध्यम में ताप बढ़ाता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग जो हो जाता है वो अपरिवर्तित रहता है। सी हो जाएगा इसका आंसर। डायनेमो वह यंत्र है जो निम्न ऊर्जा को परिवर्तित करता है। तो डायनेमो जो है वो यांत्रिकी ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन ए हो जाएगा। और यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है।
और डायनेमो जो है वह जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत पर कार्य करता है, ये भी याद रखेंगे। जब किसी वस्तु को पानी में डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी निम्न में से किसके बराबर होती है? तो उसके द्वारा हटाए हुए द्रव की मात्रा, ऑप्शन बी। जब आर्किमिडीज का जो सिद्धांत है वो कहता है कि जब किसी ठोस वस्तु को किसी द्रव में असंतः या पूर्णतः डुबाया, असतः या पूर्णतः डुबाया जाता है तो उसके भार में प्रत्यक्ष रूप से कमी आ जाती है, जो कमी उस ठोस के द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा के बराबर होती है। इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। गतिज ऊर्जा का समीकरण निम्नलिखित में से कौन है? तो गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है one by two M V square, option C हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला है पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन पर मीटर, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से फास्फोरस का अयस्क नहीं है, तो फास्फोरस का अयस्क ग्रेनाइट नहीं है, ऑप्शन ए हो जाएगा। फास्फोरस नाइट्रेट का अनुरूप है और यह जो है एक अभिक्रियाशील तत्व है, इसी कारण फास्फोरस प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है और इसका संकेत जो होता है वो पी परमा-, पी परमाणु संख्या पंद्रह तथा परमाणु भार इकतीस होता है और ग्रेन, ग्रेनाइट को छोड़कर अन्य सभी फास्फोरस के अयस्क हैं। फॉस्फोराइट, क्लोरोपाइट और फ्लोरोपाइट सब जो है फास्फोरस के अयस्क हैं। रासायनिक तत्वों के दूसरे तत्वों से योग करने की क्षमता किसके द्वारा पता लगता है? तो इसका सही आंसर है संयोजकता से, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है एक मोल का मान कितना होता है? तो एक मोल बराबर हो जाता है six point zero two two into ten to the power twenty three, option B हो जाएगा इसका सही आंसर। अब है वेल्डिंग के लिए निम्न में से किस मिश्रण का प्रयोग किया जाता है? तो वेल्डिंग के लिए आयरन ऑक्साइड एवं एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। और वेल्डिंग जो होता है क्या किसे कहते हैं? जब दो या दो से अधिक समान या असमान धातु को आपस में जोड़े जाने की प्रक्रिया को वेल्डिंग कहते हैं। वॉशिंग सोडा निम्नलिखित में से किसका सामान्य नाम है? तो सोडियम कार्बोनेट का। सोडियम कार्बोनेट का नाम वॉशिंग सोडा है और इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three, sorry C O three. धब्बा रहित लोहा बनाने के लिए लोहा के साथ प्रयुक्त होने वाला महत्वपूर्ण धातु तत्व निम्न में से कौन है? तो इसका सही आंसर है क्रोमियम, ऑप्शन डी।
सोडियम क्लोराइड में उपस्थित कौन सी अशुद्धता नमी सोखती है? तो कौन सी नमी सोखती है? तो वो है मैग्नीशियम क्लोराइड, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि एक घोल किसका कोलाइडी विलयन होता है? तो एक घोल जो होता है वो द्रव से द्रव का कोलाइडी विलयन होता है। हाइपरटेंशन शब्द निम्न में से किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो हाइपरटेंशन शब्द जो है वो रक्तचाप बढ़ने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ऑप्शन डी। हाइपरटेंशन शब्द का प्रयोग उच्च रक्तचाप के संदर्भ में होता है और सामान्य मनुष्य का रक्तचाप होता है एक सौ बीस बटा अस्सी एम एम और एच जी जो होता है वो डायस्टोलिक होता है। हाइपरटेंशन के मरीजों में रक्तचाप सामान्य से कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी ब्लड प्रेशर जो बढ़ जाता है। अब है अल्जाइमर। अल्जाइमर रोग से मानव शरीर में कौन सा अंग या भाग प्रभावित होता है? तो अल्जाइमर जो है वो मस्तिष्क की बीमारी है। अल्जाइमर से मानव के शरीर में दिमाग की कोशिकाएं नष्ट हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है कि इंसान का जो सोचने का क्षमता होता है और याददाश्त जो होती है वो अन्य व्यवहार में बदलने लगता है और इसका असर सामाजिक जीवन पर भी पड़ता है। समय बीतने के साथ साथ यह बीमारी बढ़ती है और खतरनाक हो जाती है। यह याददाश्त खोने, डिमेंशिया जिसको कहते हैं, उसका रूप है। मानव मस्तिष्क का कौन सा अंग निगलने और उगलने का नियामक केंद्र है? तो इसका सही आंसर है option number C, medulla oblongata. Medulla oblongata जो है मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है और इसका मुख्य कार्य होता है उपापचय, रक्तदाब, आहार नाल के क्रमाकुचन, ग्रंथि स्राव तथा हृदय की धड़कनों को नियंत्रण करना। जोड़ा पर यूरिक एसिड क्रिस्टलों का एक एकत्र हो जाना कारण है गठिया रोग का। जब क्या होता है किसी शरीर के कोई जोड़ में, जैसे पैर वगैरह के किस बहुत आदमी को हो जाता है, पैर वगैरह में इशू रहता है, तो वो जोड़ों पर क्या हो जाता है कि यूरिक एसिड जो होता है वो क्रिस्टलों का एक एकत्र हो जाता है वहाँ पे, इसीलिए गठिया रोग हो जाता है, उसे गठिया रोग कहते हैं। अब है कि रक्त में श्वेत, एक मिनट, रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन क्या है? तो रक्त में श्वेत कण यानी डब्ल्यूबीसी का जो काम होता है वो संक्रमण से संघर्ष करना होता है, ऑप्शन बी। और यह जो है श्वेत रक्त कणों में ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। श्वेत रक्त कणों को मुख्य प्रयोजन संक्रमण से संघर्ष करना और यह प्रायः रक्त के उत्तक द्रव में जाकर रोगाणुओं एवं प्रतिविष पदार्थ को नष्ट करके शरीर को सुरक्षा करते हैं, जबकि ऑक्सीजन ले जाने का कार्य किसका होता है? लाल रक्त यानी आरबीसी का।
लाइकेन में प्रजनन किस प्रकार होता है? तो लाइकेन में जो प्रजनन होता है वो कायिक, लौकिक और अलौकिक, सही हो जाएगा डी, ये सभी प्रकार से होता है। लाइकेन वायु प्रदूषण के संकेतक है और जब वायु प्रदूषण अधिक होता है तो वह लाइकेन नहीं उगता है। यह मृदा निर्माण प्रक्रिया में सहायक होता है। लाइकेन के अध्ययन को क्या कहते हैं? लाइकोनोलॉजी कहते हैं। अब है निम्नलिखित में से कौन मालवेसी कुल का पौधा नहीं है? तो सरसों जो है वो मालवेसी कुल का पौधा नहीं है। कपास, भिंडी, गुड़हल मालवेसी कुल का पौधा है और सरसों के साथ मूली, सलजम, क्रूसीफेरी ये सब जो है क्रूसीफेरी कुल का पौधा है। सरसों, मूल, मूली, सलजम, सरसों, मूली, सलजम क्रूसीफेरी का पौधा है। अगला है इकहत्तर नंबर क्वेश्चन कि नारियल में खाने योग्य भाग को क्या कहते हैं? तो भ्रूणकोश, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। निम्नलिखित में से लोदी राजवंश के संस्थापक कौन थे? कौन था? तो इब्राहिम लोदी, लोदी सॉरी बहलोल लोदी, सही आंसर हो जाएगा option number A, Bahlol Lodi थे। कौन? बहलोल लोदी। लोदी वंश का स्थापना बहलोल लोदी के द्वारा अफगानी राजवंश अफगानी राजवंश था। साथ ही यह दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवंश भी था जिसने चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक शासन किया था। और सिकंदर लोदी कौन था? तो बहलोल लोदी का बेटा सिकंदर लोदी था। अब है दिल्ली के किस सुल्तान ने तुर्कान ए चहलगानी का गठन किया था? तो तुर्कान ए चहलगानी के गठन इल्तुतमिश किया था। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अब है मध्ययुगीन महाकाव्य महा पद्मावत किसने लिखा था? तो पद्मावत के रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी हैं। और यह दिल्ली सल्तनत अलाउद्दीन खिलजी की भव्य पद्मावती चित्तौड़ की रानी के बारे में अलौकिक काल्पनिक कहानी थी। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? तो दिल्ली में हुमायूं का मकबरा जो बना है वो हाजी बेगम के द्वारा। किसके द्वारा? हाजी बेगम के द्वारा। मकबरे को उन्नीस सौ तिरानवे में यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। विजयनगर राजाओं ने निम्नलिखित में से किस देवता के नाम पर शासन किया? तो विरूपाक्ष। विरूपाक्ष विजयनगर का साम्राज्य दक्षिण भारत में दक्कन के पठार क्षेत्र में केंद्रित था और 1336 में इसका स्थापना हरिहर और बुक्का दोनों भाई मिलकर किया था। हम्पी में भगवान जो विरूपाक्ष थे, जो शिव की पूजा करते थे, उनको ये लोग देवता मान के उनके नाम पे शासन किए थे। अब है विदेशी यात्री डायमेकस किसके दरबार में आया था? तो डायमेकस आया था बिंदुसार के दरबार में। ऑप्शन ए हो सी हो जाएगा इसका सही आंसर।
और यह विवरण भी मौर्य युग से संबंधित है। अगला है गुप्त काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था उज्जैन, ऑप्शन ए। सर्वाधिक गुप्त काल का महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र उज्जैन था। एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। और एलोरा गुफा को सर्वप्रथम उल्लेख फ्रांसीसी यात्री थेविनेट ने सत्रहवीं शताब्दी में किया था, ये भी याद रखेंगे। अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश के साथ था? तो भारत में यूरोपीय सबसे पहले पुर्तगाल के साथ व्यापारिक संबंध बनाया था। चौदह सौ प्रथम यूरोपीय यात्री वास्को डी गामा जब सर्वप्रथम चौदह सौ अंठानवे में कालीकट भारत के समुद्र तट पर आया, इसी के बाद भारत एक यूरोपीय देशों के बीच व्यापारिक संबंध स्थापित हुआ। अगला क्वेश्चन है कि भारत निम्नलिखित में से भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? तो भारत का प्रथम वाइसराय लॉर्ड कैनिंग था, ऑप्शन डी। लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल था अठारह सौ छप्पन से लेकर बासठ तक और इसी समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था और विधवा पुनर्विवाह अधिनियम भी पारित हुआ था लॉर्ड कैनिंग के समय में ही। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रांसीसी दक्कन की शक्ति स्थापित करने में क्यों असफल रहे? तो फ्रांसीसी दक्कन अपनी शक्ति स्थापित करने में असफल रहे क्योंकि अंग्रेजों की फौज शक्तिशाली थी। ऑप्शन बी, अंग्रेजों की फौज शक्तिशाली होने के कारण यह फ्रांसीसी को भागना पड़ा था, ऑप्शन बी हो जाएगा। अब है स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, तिलक ने यह कथन कांग्रेस के किस अधिवेशन में व्यक्त किया था? तो ऑप्शन डी, लखनऊ अधिवेशन जो 1916 में हुआ था उसमें स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है इसे लेकर रहूंगा बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। अब है महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है option number D, Indian Opinion. ये महात्मा गांधी जब दक्षिण अफ्रीका में थे तो वहाँ से प्रकाशित पुस्तक पुस्तक को प्रकाशित किए थे और यह पुस्तक गुजराती, हिंदी, तमिल, अंग्रेजी में भी प्रकाशित होता था। अगला है संविधान सभा की प्रमुख समितियां में अल्पसंख्यक उपसमिति के अध्यक्ष थे तो S C Mukherjee. S C Mukherjee जो थे मौलिक अधिकारों के अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति दो उपसमितियां थी, एक मौलिक अधिकार उपसमिति जो जेबी कृपलानी उसके अध्यक्ष थे और एक था अल्पसंख्यक उपसमिति जिसके अध्यक्ष थे एस सी मुखर्जी। तो जेबी कृपलानी किसके थे? मौलिक अधिकार उपसमिति के। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो सबसे पहले है नागरिकता। नागरिकता भाग, नागरिकता जो है, एक मिनट, सबसे पहले नागरिकता, नागरिकता भाग दो में है, सही है। उसके बाद है पंचायत, पंचायत में दिया, एक मिनट थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है यहाँ पे, भाग नौ में पंचायत दिया हुआ है, मिलान करते हैं यहाँ से। नागरिकता भाग दो का विषय सही है, पंचायत भाग नौ का है और राज्य भाषा जो है भाग सत्रह में है और सहकारी समिति नौ के ख में है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि कोई भी भारतीय नागरिक किसी अन्य देश से बिना राष्ट्रपति के आज्ञा के कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता? तो यह अनुच्छेद 18 में वर्णित है कि कि कोई भी भारतीय नागरिक किसी अन्य देश से बिना राष्ट्रपति के आज्ञा के कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता। और भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, सेना द्वारा परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, ये सब पुरस्कार जो है अनुच्छेद 18 के तहत ही आता है। अब है मौलिक अधिकार के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका सही सही कथन जो हो जाएगा नहीं है वो है इसका वर्णन संविधान के भाग चार के क में दिया है, ये गलत है। मौलिक अधिकार का वर्णन जो है संविधान के भाग तीन में दिया गया है, जबकि भाग चार के क में मूल कर्तव्य का वर्णन है, जिसे संविधान के बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जो नवासी नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है? तो समाचार पत्र जो है वो राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है और कारागार, लोक स्वास्थ्य, स्थानीय शासन ये सब राज्य सूची का विषय है। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल जो तीन सौ बावन में है राष्ट्रीय आपात की, उसकी उद्घोषणा संपूर्ण भारत में या उसके किसी भाग में की जा सकती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में। भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल है, राष्ट्रीय आपात जो तीन सौ बावन में है, राष्ट्रपति शासन जो तीन सौ छप्पन में दिया है और वित्तीय आपात जो 360 में दिया है। अब है सरकारी उपक्रम समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो 22 सदस्य होते हैं सरकारी उपक्रम समिति में। और कृष्ण मेनन समिति की स्तुति पर उन्नीस में सार्वजनिक उपक्रमों पर नियंत्रण के लिए लोकसभा ने सार्वजनिक उपक्रम समिति की व्यवस्था की थी और 22 सदस्य इसमें होते हैं, जिसमें 15 सदस्य लोकसभा से होते हैं और 7 सदस्य राज्यसभा के होते हैं। निम्नलिखित में से किस समिति के आधार पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर है option number C, L M Singhvi समिति की अनुशंसा पर अठारह सौ छियासी में इसे गठित किया गया था और तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था। वर्तमान में कुल कितने राज्य में विधान परिषद हैं? तो वर्तमान में कुल छह राज्यों में विधान परिषद हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है।
और छह राज्य कौन कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, बिहार है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को अवकाश ग्रहण करने की अधिकतम अधिकतम उम्र सीमा क्या है? तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी, बासठ वर्ष। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का अवकाश ग्रहण करने की अधिकतम उम्र सीमा बासठ वर्ष है, जबकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद से राष्ट्रपति को संबोधित कर कभी भी त्यागपत्र दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में प्रयुक्त होने वाली भाषा जो है वो अंग्रेजी है, ऑप्शन बी। और भारत के संविधान का भाग सत्रह जो है अध्याय तीन में निहित है, जबकि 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 सांसद विधि द्वारा अन्यथा अन्यथा उपबंध न करे तब तक उच्चतम न्यायालय और प्रत्येक उच्च न्यायालय में कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में ही होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 96 नंबर क्वेश्चन है कि 1946 में गठित अंतरिम सरकार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कौन सा संविधान संविधान का भाग संभाला था? क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है। कौन सा विभाग संभाला था? यहाँ पे शो नहीं होगा, ठीक है। कौन सा विभाग संभाला था? 1946 में गठित अंतरिम सरकार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कौन सा विभाग संभाला था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, खाद्य एवं कृषि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूची को एक से सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो सबसे पहले नेचुरल हिस्ट्री, ये जो है प्लिनी इसके लेखक है। नेचुरल हिस्ट्री के लेखक जो है वो प्लिनी है। उसके बाद है भारत भारती, मैथिली शरण, हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम और इंटर इंटरनल इंडिया, ये जो है इंदिरा गांधी का है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं ninety nine ninety eight number की रग्बी फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो पंद्रह होता है रग्बी फुटबॉल में, जबकि खो खो में नौ होता है, पोलो में चार होता है और हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट ये तीनों में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। अब है मृगनयनी का महल कहाँ स्थित है? तो मृगनयनी का महल मध्य प्रदेश में है, जो मध्य प्रदेश के महल ग्वालियर में है, जिसे राजा मानसिंह तोमर ने बनवाया था। लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व टेलीविज़न दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 21 नवंबर को विश्व टेलीविज़न दिवस मनाया जाता है और 17 नवंबर को राष्ट्रीय पत्रिका दिवस मनाया जाता है और 14 सितंबर को हिंदी दिवस, 16 सितंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये था हमारा सौ प्रश्न। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं अगले Prectice set के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।